हेलो फ्रेंड, जय Jagannath, welcome back to my channel. तो आज है ट्वेंटी फिफ्थ दिसंबर और इवनिंग का टाइम है और हम आ गए हैं घूमने के लिए Hussain sagar lake के पास। यहाँ घूम रहा है। <laughs> गिरा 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 गिरा। आजा आजा। देखिए कितना सुंदर लग रहा है इवनिंग का टाइम में लेक। बहुत सारे लोग बोटिंग भी कर रहे हैं। ब्यूटीफुल व्यू। आज क्रिसमस है इसलिए बहुत ज़्यादा भीड़, हर जगह पे भीड़, और हम कहीं जा नहीं पाए, बस यहीं पर आ गए हैं, टाइम स्पेंड कर रहे हैं। बाद में देखते हैं क्या क्या करेंगे क्या नहीं, आपके साथ शेयर करूंगी। फ्रेंड्स, ये वीडियो तो ट्वेंटी फिफ्थ दिसंबर का है और मैं काफ़ी लेट से इसको पोस्ट कर रही हूँ। मेरा काफ़ी सारा वीडियो और भी है, न्यू ईयर का भी है, वो मैं करूँगी धीरे धीरे। फ़िलहाल अभी सुमित की तबीयत थोड़ी सी बिगड़ गई है, उसको फीवर आ गया है और मैं तो एज यूजुअल ठीक हूँ। और फ्रेंड्स, हम गए थे उस दिन पंजागुट्टा next galleria mall, और ना हर पार्क, हर मतलब एक मेला भी लगा हुआ था वहाँ पे ना, मतलब बहुत ज़्यादा भीड़ थी, हम नहीं जा पाए। और ट्रैफिक भी इतनी मतलब थी कि एक घंटा ऐसे रुकना पड़ा, इसलिए हम कहीं पर पार्क वार्क नहीं गए। Hussain sagar lake की तरफ गए थे, फिर वहाँ से मॉल चले गए। मॉल में थोड़ा सा टाइम स्पेंड किया, काफ़ी लोग आए हुए थे। दूसरे दूसरे जगह पे जो मॉल है ना, वहाँ पे और भी अच्छे से डेकोरेशन किया गया था, क्योंकि हम नहीं गए, हमारे पास में जो है वहीं पर ही हम गए थे। बस सुमित वहाँ पे एंजॉय कर रहा था। कुछ कुछ लोगों वहाँ लोग वहाँ पे जाके पिक ले रहे थे, कोई वीडियो बना रहा था, तो मैंने भी थोड़ा बहुत ले लिया है। और ठंड भी अभी बहुत ज़्यादा लगने लगी है फ्रेंड्स। आ, कुछ भी नहीं था लेकिन ना सडन से मतलब फाइव सिक्स टू डेज हो गया है, बहुत ज़्यादा ठंड बढ़ गई है। और सुमित को सर्दी बुखार सब कुछ हो गया है। और ट्वेंटी फिफ्थ दिसंबर में तो काफ़ी लोग मतलब एंजॉय करते हैं, जिसका मतलब जो क्रिश्चियन है वो भी, जो क्रिश्चियन नहीं है वो भी एंजॉय करते हैं। एक्चुअली एंजॉय करना चाहिए हर एक फेस्टिवल को।
देखिए, ये मॉल है और सुमित बैठा था कार में, राइड कर रहा था। वो सिर्फ़ स्कूल में उसके जो भी फ्रेंड्स हैं, लेकिन घर के पास तो उसके कोई भी फ्रेंड नहीं है, ना ही वो किसी के साथ खेलता है। बाहर जाने से बहुत ज़्यादा एंजॉय करता है। अकेला बच्चा घर में रह रह के बोर हो जाता है ना, इसीलिए वो स्कूल भी बंद नहीं करता है कभी। वो मतलब मैं उसको बोलती हूँ कि नहीं यार, थोड़ी सी सर्दी ज़्यादा है, ये है, वो नहीं, उसको स्कूल जाना है। वो हमेशा ज़िद करता है कि नहीं, स्कूल जाना है। और पढ़ाई करने के लिए भी मैं बोलूँगी नहीं, थोड़ा सा रेस्ट कर लो, नहीं, उसका ना कुछ टाइमिंग नहीं है, अपने आप जब भी बुक निकाल के <laughs> पढ़ने लगता है। बस प्रेशर नहीं करना चाहिए, बच्चा अपने आप से खुद पढ़ता है तो बहुत अच्छी बात है। इसीलिए वो जो भी बोलता है ना मतलब कुछ भी बोलता है तो हम उसको मना नहीं करते क्योंकि वो अकेला है। अकेले मतलब हम क्या उसके उम्र में बहुत ज़्यादा खेले हैं, बहुत कुछ फ्रेंड्स थे हमारे, लेकिन उसका तो कोई भी नहीं है। तो फ्रेंड फिर ना उसके बाद हम स्मार्ट बाज़ार चले गए थे, उसी मॉल में ही थोड़ी बहुत ग्रॉसरी लेनी थी हमें। स्मार्ट बाज़ार मैंने कभी विज़िट नहीं किया था, लेकिन मैं गई तो मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा वहाँ का प्राइसेस। और ये मैं बाद में शेयर करूँगी, वहाँ का मैंने वीडियो लिया है, जो भी वहाँ पे चीज़ें मिल रही थी सब कुछ। एक ही वीडियो में अगर सब कुछ दे दूँ तो बहुत ज़्यादा लॉन्ग हो जाता है और आप लोग देखेंगे नहीं। वेजिटेबल्स, फ्रूट्स सब कुछ वहाँ पे अवेलेबल था। ग्रॉसरीज, फिर जो भी यूटेंसिल्स वगैरह, क्रॉकरी वगैरह सब कुछ अवेलेबल वहाँ पे था। काफ़ी ज़्यादा अच्छे रेट में भी मिल रहा था वहाँ पर। देखिए हमने थोड़ा बहुत सामान ले लिया था। और ये सुमित छोटे बच्चे के साथ खेल रहा था, उसको ना बेबीज़ बहुत पसंद है। और ग्रॉसरी लेने के बाद हम वापस आ गए घर और मतलब बहुत ज़्यादा थक गए थे, तो घर पे ही हमने ऑर्डर करके खा लिया था खाना। तो फ्रेंड्स वीडियो कैसा लगा प्लीज़ मुझे कमेंट में बताना, अगर अच्छा लगा होगा तो एक लाइक ज़रूर कर देना। जो भी चैनल में न्यू है सब्सक्राइब कर लेना फ्रेंड्स। फिर से मिलेंगे और एक नए वीडियो में, तब तक के लिए अपना और अपनों का अच्छे से ख्याल रखिए। Bye bye friends, love you all, thanks for watching.
Mama.